वेलकम दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि सरकमसीजन, जिसको हम खतना बोलते हैं, उसके क्या बेनिफिट्स होते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, सपोज़ ये हमारा लिंग है और हमारा सरकमसीजन नहीं हुआ हुआ है, जिसकी वजह से जो हमारी फ्रंट की जो ग्लांस पेनिस के ऊपर जो खाल है वो इस तरीके से कवर्ड है। तो दोस्तों होता क्या है, ये कवर्ड होने की वजह से हमारे पेनिस के अंदर जो है कुछ मॉइस्चर रह जाता है और उसको हम क्लीन नहीं करने की वजह से हमारे अंदर लिंग के अंदर थोड़ा सा फंगल इन्फेक्शन और वायरल इन्फेक्शन हो जाता है। दोस्तों फंगल इन्फेक्शन होने की वजह से हमारे लिंग के अंदर स्मेल क्रिएट हो जाती है और हमारे जो फ्रंट पार्ट है उसके अंदर सेंसिटिविटी क्रिएट हो जाती है। तो दोस्तों अगर आप सरकमसीजन करा लेते हैं तो आपका जो ग्लांस पेनिस है बिल्कुल खुला रहता है और आप जब भी वॉशरूम जाएंगे, आप जब भी अपने लिंग को साफ़ करेंगे तो वो एकदम क्लीन भी हो जाएगा इजीली। आपको लिंग का पेनिस का क्लीन रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप कोई भी इंटीमेट वॉश है इसको क्लीन कर सकते हैं, डेली बेसिस पे ज़रूर क्लीन करें। सरकमसीजन हुआ हुआ है तो आपको इतना चांसेस नहीं है डर्टीनेस के। अगर आपका सरकमसीजन नहीं हुआ हुआ है तो आपको बहुत ज़्यादा एहतियात रखने की ज़रूरत है कि आपको कोई भी फंगल इन्फेक्शन ना हो। इसके अलावा बेनिफिट सबसे पहले ये है, अगर आपका सरकमसीजन हुआ हुआ है तो आपका यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन नहीं होगा। बहुत ज़्यादा कम चांसेस हैं कि आपका कोई भी इन्फेक्शन आपके लिंग के अंदर हो। तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा होगा कि आप जब भी सेक्स करेंगे, जब भी आप संभोग के लिए जाएंगे तो आपकी पार्टनर को बहुत ज़्यादा प्लेज़र आएगा और आपको भी ज़्यादा प्लेज़र आएगा, क्योंकि जो बीच की जो अनवांटेड खाल जो थी वो हट चुकी है और आपका ग्लांस पेनिस एकदम फूल के ब-, मोटा हो गया है, जिसकी वजह से आपकी फीमेल पार्टनर को बहुत ज़्यादा आनंद आएगा। तीसरी चीज़ ये है कि आप अगर सरकमसीजन करा लेते हैं तो आपको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ होने से भी आप बच पाएंगे। उसके अलावा आपके पेनिस के अंदर इन्फेक्शन की और परेशानियों की जो पॉसिबिलिटी थी वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। सबसे मेन बात यह है दोस्तों कि आप पेनाइल कैंसर जैसी बीमारी से बच पाएंगे, जिसको लिंग का कैंसर भी बोलते हैं। तो आप अपने लिंग का ध्यान रखें, उसको क्लीन रखें। सरकमसीजन करा सकते हैं तो करा लें, आपको भी उससे प्लेजर आएगा, आपकी फीमेल पार्टनर को भी उससे प्लेजर आएगा। खाल होने की वजह से हमारा लिंग जब खड़ा हो जाता है तब भी वो खाल एक कंडीशन में वो खाल पीछे नहीं हो पाती, जिसको हम फिमोसिस बोलते हैं, जिसकी वजह से हमारी पार्टनर को अच्छे से एंजॉय नहीं मिल पाता और हमें भी ऐसा लगता है कि वो खाल पीछे नहीं हो रही है। इसके अलावा आप अगर घर में ही अगर लिंग का क्लीन करना चाहते हैं तो सबसे पहले इंटीमेट वॉश से उसको क्लीन करें, ड्राई करें। आप चाहें तो गोले के तेल से अपनी लिंग की मसाज कर सकते हैं फ्रंट पार्ट का, जिससे कि आपकी लिंग के अंदर सेंसिटिविटी कम हो जाए। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि आप अपने सरकमसीजन कराएं, लिंग को क्लीन रखें, अपने पेनिस का ध्यान रखें, क्योंकि आपकी सेक्सुअल लाइफ अगर हेल्दी होगी तभी आप अपने पार्टनर को अच्छे से सेटिस्फाई कर पाएंगे। दोस्तों इस अगर आप हमसे कोई भी सेक्सुअल रिलेटेड प्रॉब्लम डिस्कस करना चाहते हैं तो आप दिए गए नंबर पर मैं कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। इजाज़त दीजिए। Thank you very much.